Anita just blog में आपका स्वागत है। चलिए मैं आज बनाती हूँ कद्दू का सब्जी। इसे कोहड़ा हम लोग कहते हैं, इसे किसी ने कद्दू भी कहते हैं। आप लोग क्या कहते हैं आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। हमारे यहाँ इसे कोहड़ा कहते हैं। ये गर्मी के मौसम वाला छोटा सा कोहड़ा है। इसे मैं धोकर अच्छे से काट ली हूँ। काटने के बाद देखिए बीच वाला निकाल रही हूँ। निकालने का रही हूँ आप लोग के बताने के लिए कि आप इसे चाहे तो नहीं डाल के बना सकते हैं, सिर्फ बीच वाला बना सकते, सॉरी उसको काट किसी तरीके से बना सकते हैं। आप सोच रहे हैं कि मैं छीली नहीं हूँ। देखिए ये बहुत ही मुलायम है और भतिया है जिसे कहते हैं, इसीलिए मैं उसे नहीं काटी हूँ। चलिए मैं उधर काट के रख ली हूँ। रखने के बाद भतिया था इसीलिए मैं ऐसी काट ली हूँ उसे। अब देखिए इधर फोड़न डाले हैं, सिर्फ BINA MASALA ke मैं बना रही हूँ आज कोहड़ा, कोहड़ा के सब्जी। इसमें जीरा, सरसों, मेथी, मेथी जीरा सरसों रहे या ना रहे मेथी ज़रूर रहना चाहिए, और हरा मिर्च, लहसुन, इसके अलावा कुछ भी नहीं। बस चलिए इसे बना रहे हैं। बहुत ही अच्छा और टेस्टी लगते हैं, कम समय में बहुत ही अच्छे बन जाते हैं, खाने में भी बहुत। और आपके यहाँ नहीं पसंद होगा इस, इस तरीके से बना के देखिए, कसम कहते हैं सबको कि खाने के लिए मन करेगा, क्योंकि इसमें मसाला बहुत कम पड़ते हैं। और मस, भी, मैं तो बना रही हूँ BINA MASALA का कोहड़ा। बस इसमें नमक डाल दीजिए। नमक डालने से होता है कि जल्दी गल जाते हैं, ना इसमें पानी और ना मसाला का सब्जी है। इसे ढक दीजिए, बीच में ढकने से होता है कि देखिए गल जाते हैं बहुत जल्दी, गलने और गल जाएंगे। देखिए आधा ही पक चुके हैं, इसमें कुछ भी नहीं डालना है। आप डाल के ही बना सकते, पर मैं इसी, इसी तरीके से बना रही हूँ। कलर के लिए थोड़ा सा हल्दी डाल दे रही हूँ। हल्दी कोई ज़रूरी नहीं है, पर कलर के लिए हल्दी मैं डाल रही हूँ, क्योंकि मैं BINA MASALA की सब्ज़ी बना रही हूँ। बाकी थोड़ा सा कलर रहता है तो अच्छा लगता है, बाकी और कोई मसाला मैं नहीं डालूँगी आज। देखिए बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप कैसे बनाते हैं आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप सब्सक्राइब प्लीज़ कीजिए अगर आप नए नए हैं हमारे वीडियो पर तो। बाकी तो माताएं बहनें देखती हैं, हमको बहुत अच्छा लगता है।